झांसी में शादी में हर्ष फायरिंग के दौरान गोली लगने से महिला की मौत हो गई, जबकि चार लोग घायल हुए हैं। महिला अपने मकान मालिक के बेटे की शादी में शामिल होने गई थी। शादी में दूल्हे के पिता की बंदूक से रिश्तेदार पीएसी जवान फायरिंग कर रहा था, तभी घटना हो गई और शादी समारोह में भगदड़ मच गई। महिला की कमर, पीठ समेत अन्य हिस्सों में से पांच से छह छड़े लगे हैं। पुलिस पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम करवा रही है।
क्या नाम भैया आपका?
दीनदयाल प्रजापति।
प्रजापति जी, ख़त्म हुई आपकी कौन थी और क्या जानकारी मिली आपको?
हमारी बड़ी भाभी थी।
क्या जानकारी मिली?
वहाँ पे शादी में गई थी तो वहाँ पे चला के गोली घली उन्हें।
अच्छा,
हाँ, और हल्कल ख़त्म हो।
ख़त्म हुई। क्या बारात आरात थी?
हाँ, बारात जिसके मकान में रहते थे उसी की एक लड़की की शादी थी।
किसकी शादी? अच्छा अच्छा, किस जगह गई थी ये जानकारी?
वो कौन सी गार्डन? मैरिज गार्डन, झांसी खोड़न में।
कहाँ, झांसी में? ख़त्म हुई हो गई थी।
हाँ।
बताया जा रहा है कि आरोपी को पुलिस ने हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू कर दी है। मृतक का नाम मिथिलेश उर्फ मिथिला, पत्नी सुरेश प्रजापति है। वह मूल रूप से जनपद के समथर थाना क्षेत्र के लोहागढ़ गांव की रहने वाली थी। ग्यारह साल से महानगर के I T I Khodan में रामेश्वर के मकान में किराए से रह रही थी। पत्नी सुरेश प्रजापति ने बताया कि मंगलवार रात को रामेश्वर के बेटे दीपक की शादी हरिकिशन डिग्री कॉलेज के पास निशा गार्डन में थी। पति ने आगे बताया कि रात बारह बजे बारात विवाह घर की तरफ जा रही थी और रामेश्वर की दोनाली बंदूक से पीएसी जवान फायरिंग कर रहा था। लोग डीजे पर नाच रहे थे। जब बारात विवाह घर के गेट पर पहुंची तो
सीपरी बाजार थाना क्षेत्र में निशा बारात घर में रामेश्वर प्रजापति के बेटे दीपक की शादी के दौरान रामेश्वर प्रजा प्रजापति के पास डबल बैरल गन है, जिसको लेकर के उनके रिलेटिव नरेंद्र प्रजापति उसको देखने लगे। इसी दौरान उससे फायर हो गया था, जिसमें चार लोग छर्रे से घायल हुए हैं। उनका इलाज चल रहा है। सभी लोग खतरे से बाहर हैं और अभी पुलिस को सूचना मिली है, इसमें जांच की जा रही है। अभी कोई तहरीर प्राप्त नहीं हुई है। तहरीर लेकर के उचित धाराओं में अभियोग पंजीकृत करके अग्रिम वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
क्या सर कोई महिला भी बेहोश हुई थी?
हाँ, उसी जब फायर हुआ था उसी दौरान कोई बुजुर्ग महिला थी, उसके आवाज़ से वो बेहोश हो गई थी। उनको हॉस्पिटलाइज कराया गया था। हॉस्पिटल में उनको डॉक्टरों के द्वारा मृत घोषित कर दिया गया।
फायरिंग हुई। इसमें गोली और छर्रे लगने से मिथिलेश और खुशी बेहोश हो गई, जबकि तीन लोग लहूलुहान हो गए। यह देख मौके पर भगदड़ मच गई। बाद में आसपास के लोग एकत्र हुए और घायलों को सिविल अस्पताल पहुंचाया गया, जहां पर मिथिलेश को मृत घोषित कर दिया गया। वहीं चार घायलों को मेडिकल कॉलेज पहुंचाया गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.